हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं Sheela, मेरे channel पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
आज मैं बनाई हूँ Rava idli. ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट है। तो ये इडली तड़, तड़के वाले ही है। ये देखिए इसमें मैंने तड़का डाला है और देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है और फूली भी है। इसको मैंने microwave में बनाया है, सिर्फ 3 मिनट में बनके तैयार हो जाती है ये इडली। तो चलिए कैसे मैंने बनाई हूँ आपको दिखाती हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए मैंने तड़के के लिए थोड़ी सी ऑयल ले ली है। तो ऑयल तो कोई भी आप ले सकते हैं। ये देखिए बारीक कटे हुए काजू इसमें मैं डाली हूँ। इसे हल्का सा फ्राई करना है। अब मैं इसमें कड़ी पत्ता डाल रही हूँ। तो तड़के वाली इडली बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है गाइस, एक बार बना के ज़रूर देखिएगा, बहुत पसंद आएगा आपके परिवार को। तो ये देखिए इस तरह से इसे चलाते रहें ताकि काजू जले ना। तो इसे ज़्यादा डार्क नहीं करना है, थोड़ा लाइट ही रहे तो अच्छा लगता है, ज़्यादा काला ना हो, ब्राउन ना हो। अब मैं इसको इडली वाली बैटर में मिला दूँगी। ये देखिए तो 200 ग्राम सूजी थी, उसमें मैं दही डालकर फेंट कर मैं आधा घंटा पहले रख ली थी। तो जब भी आप इडली बनाएं सूजी की तो इसे आधा घंटा पहले ही दही में फेंट कर रख लें, तो बहुत ही स्पंजी बनती है और सॉफ्ट भी बनती है इडली। और इसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक डाल दी हूँ। ये देखिए इस तरह से तड़का आप लगा दें। इसे मैं और 10 मिनट के लिए फूलने के लिए रख दूँगी। अब मैं चटनी के लिए मूंगफली दाना फ्राई करने जा रही हूँ। तो हल्का सा रोस्ट करना है, ज़्यादा ऑयल नहीं लेना है, थोड़ा सा ही लेना है। ये देखिए इस तरह से मूंगफली दाने को मैं फ्राई कर रही हूँ, रोस्ट कर रही हूँ। अब मैं इसमें थोड़े से भुने चने भी डालूँगी। तो भुने चने डालने से ना इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आपके पास चने की दाल हो तो आप चने की दाल का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। तो मेरे पास चने की दाल नहीं थी। ये देखिए जब भुन के तैयार हो जाए तब आप इसमें कोकोनट डालें, नारियल सूखा हुआ। अगर आपके पास ताज़ी नारियल है तो आप ताज़ी ना-, नारियल भी डाल सकते हैं। ये देखिए इस तरह से गैस बंद कर दें ताकि नारियल जले ना।
ये देखिए मैं इसे मिक्सी में पीस लूँगी। तो पहले तो आप सूखा ही इसे पीसें, उसके बाद पानी डालें। ये देखिए इसमें मैं दो हरी मिर्च और लहसुन डाल रही हूँ। तो लहसुन आप अपने पसंद के अनुसार डालें, इसे स्किप भी कर सकते हैं आप अगर आपको पसंद नहीं है। तो ये देखिए बैटर में मैं थोड़ा सा इनो सॉल्ट डाल रही हूँ। तो जब आप इडली बनाने लगे तभी इसे डालें, पहले से डाल के न रखें, नहीं तो आपकी इडली फूलेगी नहीं। तो ये देखिए मैं बनाने जा रही हूँ इडली। ये देखिए मैं microwave के बर्तन ले ली हूँ, इसमें मैं एक गिलास पानी ले ली हूँ। अब मैं इसमें देखिए नेट रख रही हूँ, जाली, ताकि पानी ऊपर ना आए और अच्छी तरह से इडली हमारी पक जाए। ये देखिए ये इडली बनाने का सांचा है। तो microwave में जब ख़रीदी थी ना तो साथ में मुझे ये मिला था। ये देखिए, और इसमें थोड़ा सा मैं ऑयल लगा लूँगी, ये देखिए, ताकि इडली हमारी अच्छे से निकल आए बाहर। और गाइस बहुत जल्दी बन के तैयार होती है, सिर्फ तीन मिनट में ही इडली बन जाती है microwave में, ज़्यादा टाइम नहीं लगती है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनती है। तो ये देखिए मैं इडली के बैटर को थोड़ा-थोड़ा इसमें डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा ऊपर तक ना भरें। ये देखिए, तो मेरे पास सिंगल ही है, केवल चार ही इडली एक बार में बनती है, तो इसलिए थोड़ा सा टाइम लगता है इसे बनाने में। तो बड़ा बर्तन नहीं है ना, इसलिए इसमें ही बनाना पड़ता है। तो ये देखिए अब मैं इसे microwave में रख दूँगी। तो इसे microwave में पहले से सेट नहीं करना पड़ता है, आप डायरेक्ट तीन मिनट के लिए सेट कर दें। ये देखिए मैं microwave में रखने जा रही हूँ। गाइस बहुत ही जल्दी बन जाती है, बिल्कुल टाइम की बचत होती है। गैस पे तो थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन microwave में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, केवल तीन मिनट में ही इडली बनके तैयार हो जाती है। ये देखिए मैं रख दी हूँ, तीन मिनट के लिए सेट कर दी हूँ। ये देखिए, और झटपट बन के तैयार भी हो जाती है। तो आप भी अगर आपके पास microwave है तो एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, बना के ज़रूर देखिएगा तड़के वाली इडली रवा की। अब मैं चटनी तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए मैं चटनी पीस रही हूँ। ये देखिए चटनी हमारी तैयार हो गई है।
चटनी भी झटपट बन के तैयार हो जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो हमारे यहाँ सांभर कम पसंद करते हैं, चटनी के साथ ही खाना पसंद करते हैं इडली को, तो इसलिए मैं सांभर नहीं बनाई हूँ। ये देखिए चटनी में तड़के के लिए मैं राई डाली हूँ, काली वाली सरसों। आपके पास पीली सरसों है तो आप पीली भी डाल सकते हैं। ये देखिए दो साबुत लाल मिर्च है, इसे भी आप डाल दीजिए। और ये देखिए कड़ी पत्ता, कड़ी पत्ता को मैं थोड़ा सा तोड़ ली हूँ। तो तोड़ के आप कड़ी पत्ता डालेंगे ना तो बहुत ज़्यादा स्वाद आता है गाइस। साबुत डालने के बजाय आप थोड़ा सा इसे तोड़ लें। अब मैं इसमें थोड़ी सी हींग डालूँगी। तो चटनी में तो हींग का स्वाद बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है गाइस। ये देखिए अब मैं चटनी में इसे तड़का लगा रही हूँ। ये देखिए तो चटनी बनके हमारी रेडी है। तो चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पे पड़ी हुई है, आप पहले भी देख लीजिएगा। चने की दाल वाली भी चटनी मैं बनाई हूँ, उसकी रेसिपी मैं डाल रखी हूँ। तो ये देखिए कितनी अच्छी इडली बनके तैयार है। ये देखिए और बिल्कुल सॉफ्ट है। ये देखिए आप देख सकते हैं खुद, सिर्फ तीन मिनट में बनी है इडली microwave में। गाइड वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो मैं लेकर आती रहूँगी। Thank.